बच्चों, Shri Agrasen Kanya PG college Hindaun City के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम आपको ऑडियो लेक्चर के माध्यम से पर संस्कृति ग्रहण पढ़ाने वाले हैं बच्चों। इसको इंग्लिश में Acculturation बोलते हैं बेटा। ये आपके बीए सेकंड ईयर के पेपर सेकंड में है। ठीक है बच्चों, आइए जानते हैं सब के बारे में। जैसा कि बच्चों, इसका जो नाम से ही क्लियर हो रहा है कि पर संस्कृति ग्रहण, कहने का मतलब है दूसरे की संस्कृति को अपने जीवन में ग्रहण कर लेना या उसको सीख कर अपना जो दैनिक क्रियाकलाप हैं उनको करना, ठीक है, पर संस्कृति ग्रहण कहलाता है। इसमें प्रमुख बात यह है कि हम दूसरी संस्कृति के अच्छे या बुरे, कभी-कभी देखा जाता है कि लोग बुरी आदतों को बहुत जल्दी सीख लेते हैं, लेकिन ये पूरी तरह से नहीं कह सकते। उस हर संस्कृति में ज़्यादातर अच्छी चीज़ें भी होती हैं जो हम हमारे जीवन में बहुत ही उपयोगी होती हैं। ठीक है, एक इसका जो सामान्य अर्थ है वो जानते हैं बच्चों। जब कुछ संस्कृति तत्वों के स्थान पर बहुत सारे तत्व अपना लिए जाते हैं तो हम उसे हम पर संस्कृति ग्रहण कहते हैं। इसका मतलब हुआ कि जो संस्कृति है वो क्या है, वे ऑफ लाइफ है, जीवन जीने का क्या है, एक तरीका है। अगर हम प्रोफेसर श्यामाचरण दुबे के शब्दों में इसको समझने की कोशिश करें तो इसमें एक बताया गया है, जो दो संस्कृतियों के संपर्क की स्थिति में यदि एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के तत्वों को अपनी इच्छा या किसी दबाव से ग्रहण करे तो इस प्रक्रिया को हम संस्कृति पर संस्कृति ग्रहण कहेंगे। कहने का मतलब है कि दो जो संस्कृति के लोग आपस में रह रहे हैं और वो बीच उनके बीच में क्या है बच्चों, विचारों का आदान प्रदान हो रहा है। कभी-कभी देखा गया है कि जो प्रबल समाज है वो निर्मल समाज को अपनी चीज़ों को थोप देता है। ठीक है, ऐसे जैसे कि बहुत से लोग अपना धर्म भी, धर्मांतरण भी करा देते हैं। ऐसे मान लो कोई व्यक्ति गरीब है वो, और किसी ने उसको प्रलोभन दे दिया कि अगर तुम हमारा धर्म अपना लोगे तो क्या है, तुम्हारी सारी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी, हम तुम्हारे बच्चों को अच्छी शिक्षा देंगे, ये सब कुछ। तो, तो बहुत सारे केस में देखा गया है कि लोग दूसरे के धर्म को क्या कर लेते हैं, आत्मसात कर लेते हैं, दया धारण कर लेते हैं। कहने का मतलब है ये भी एक पर, पर लेकिन जो, जो ये पर संस्कृति का जो रूप है वो दबाव की स्थिति की तरह है। ठीक है, अगर हम हर्शकोविट्ज़ की दृष्टिकोण से देखें तो जो पर संस्कृति ग्रहण है वो प्रसार सांस्कृतिक संप्रेषण से प्राप्त हुआ है। सांस्कृतिक संप्रेषण का मतलब है कल्चरल ट्रांसमिशन, ठीक है। और इसको अगर नॉर्म मतलब एक साधारण भाषा में समझें तो पर संस्कृति ग्रहण में वे घटनाएँ आती हैं जो भिन्न भिन्न संस्कृतियों के व्यक्तियों के समूह में निरंतर या पक्ष के तौर पर देखी जाती हैं। जैसे कि जैसे कि एक या दोनों समूहों के मौलिक सांस्कृतिक प्रतिमान में जो परिवर्तन घटित हो रहे हैं वो क्या है बच्चों, हमें परसंस्कृतिकरण के रूप में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इसमें मेन बात यह है कि हम दूसरे की कल्चर को क्या कर रहे हैं, जैसे कि अपने जीवन में क्या कर रहे हैं आप, इसका मतलब है दूसरे की कल्चर को हम अडॉप्ट कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि आजकल तुम देख रहे हो खाने की व्यवस्था है, जीवन साथी चुनने की व्यवस्था है, धार्मिक क्रियाकलापों की व्यवस्था है, तो ये सब चीज़ें। जैसे कि बच्चों तुमने देखो गणेश पूजा है, गणेश पूजा है जो मोस्टली महाराष्ट्र में इसका बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन आज हम अपने उत्तर भारत में अगर इधर देखते हैं, यूपी है, राजस्थान है, इन राज्यों में भी अब बड़ी धूमधाम से मनाई जाने लगी है। कहने का मतलब है हम उन सब चीज़ों को बदलते परिवेश और आधुनिक स्वरूप के माध्यम से जीवन में क्या है, ढाल रहे हैं, ठीक है, ये है। अब ऐसे ही इंग्लिश मीडियम की बात करें अगर स्कूलों की, तो उसमें भी देखा जाता है बहुत सारे जो टीचर हैं वो केरला वगैरह से, साउथ से टीचर आके यहाँ हमारे उत्तर भारत में वो शिक्षा दे रहे हैं। तो जब वो टीचर अपनी भाषा के माध्यम से बच्चों को पढ़ाता है तो बच्चे भी तो उसी कल्चर को सीख रहे हैं। अब भाई कोई व्यक्ति है, मान लो बेटा कोई व्यक्ति है वो यहीं का है, लेकिन जब वो कहीं दूसरी जगह रह रहा है सालों से, तो क्या है वो सारी चीज़ें सीख जाएगा धीरे धीरे। क्या है, जैसे हमारा जो वातावरण होता है आसपास का पर्यावरण, जैसे दो तरह का होता है बच्चों, प्राकृतिक और सामाजिक। जब सामाजिक पर्यावरण हमारा जैसा होता है वैसे ही हमारा क्या है, जो वे ऑफ प्रेजेंटेशन है किसी भी चीज़ पर हमारा विचार या बात करने का तरीका है वो भी बदल जाता है। मतलब जो हमारा रहन सहन है सब कुछ उसी तरह हो जाता है जिस माहौल में हम रहने लगते हैं। कहने का मतलब है जो हमारा जो संस्कृति का मौलिक स्वरूप है वो बदल जाता है।
ठीक है। और देखो बच्चों, आजकल क्या है, रोज़गार धंधे की तलाश में व्यक्ति एक जगह तो स्टेबल रहता नहीं है, वो अपने रोज़गार के लिए वही बाहर भी जाता है। बाहर जाता है तो वहाँ पर वहाँ पर नए नए लोगों के नए नए कल्चर, तरह तरह के कल्चर के लोग मिलते हैं काम करने के लिए। जैसे कि मान लो एमएनसी में चले जाओ, मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं, वहाँ तो ये एक राज्य का तो व्यक्ति होता नहीं, दूसरे दूसरे राज्य, विदेश, यहाँ तक कि विदेश के भी लोग होते हैं, उनके साथ भी काम करना पड़ता है। इस तरह से क्या है, जो हमारा जो संस्कृति है वो परसंस्कृतिकरण की ओर बढ़ जाती है। ठीक है, ये तो रही ये बात। जैसे कि बच्चों अगर दबाव की बात देखें तो मुग़ल काल में क्या है, हमारे जो हिंदू संस्कृति के लोग थे उनको ज़बरदस्ती से जो मुस्लिम कम्युनिटी की जो मतलब नए तरीके थे या पूजा पाठ के तरीके या और धर्म के मानने के तरीके, या उन्होंने क्या है अपनी एक मुग़ल कालीन कल्चर को क्या है समाज पर थोपने का प्रयास किया। काफ़ी हद तक वो इस उद्देश्य में सफल भी रहे, लेकिन जैसे जैसे मुग़ल काल का पतन होता गया और वो कल्चर भी दूर होती गई। ठीक है, आप कभी आगरा वगैरह गए हों घूमने तो ताजमहल है, ये सब चीज़ें, या वहाँ के जो लोगों के घर हैं ना, वो भी मुग़ल कालीन स्थापत्य कला के साथ जुड़े हुए हैं। तो इससे हम परसंस्कृति ग्रहण का एग्जाम्पल समझ सकते हैं। ठीक है, और है इसमें जब एक संस्कृति अपने मूल स्वरूप को पूर्णतः खोकर दूसरी संस्कृति को इस प्रकार अपना ले या भिन्नता संभव न हो तो बच्चों डिकल्चरेशन इसी का दूसरा रूप है।